Hello guys, कैसे हो आप सभी? गाइस जैसे कि स्क्रीन पे आप देख सकते हो, इस टाइम पे मेरे पास पोको का X4 Pro device है, जिसके अंदर जो Indian Stable HyperOS है वो मैं इस टाइम पे यूज कर रहा हूँ। गाइस आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप अपने Redmi के Note 11 Pro या फिर Poco X4 Pro 5G device के अंदर HyperOS को इंस्टॉल करते हो तो आपको क्या कुछ फीचर्स वगैरह देखने के लिए मिलते हैं, क्या कुछ बग्स वगैरह देखने के लिए मिल जाते हैं, क्योंकि ये जो दोनों डिवाइसेस है वो बिल्कुल सेम है, इनके लिए बिल्कुल सेम अपडेट आता है। तो गाइस सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इंडिया के अंदर जो HyperOS का अपडेट आया है उसके अंदर आपको एंड्रॉयड वर्जन 13 देखने के लिए मिल जाता है। जैसे कि आप सभी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो, आपको एक आठ दो हज़ार चौबीस का सिक्योरिटी पैच देखने के लिए मिल जाता है, जो कि मैं कहूँगा कि लेटेस्ट है। उसी के अलावा गाइस मैं सिस्टम की बात करूं तो मैं आप सभी को दिखा देता हूं, आपके डिवाइस में जो सिस्टम है वो अठारह पॉइंट सैंतीस जी बी लेता है, जो कि भाई मैं कहूँगा कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात नहीं है। अब गाइस आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि Indian Stable HyperOS बेहतर है या फिर काफ़ी सारी मोड रोम्स आती है आफ्ताब यूआई जैसे, वो सारी बेटर है। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस जैसे ही हम हमारे डिवाइस में HyperOS को इंस्टॉल करेंगे तो सबसे पहले हमारा जो ध्यान है वो इंटरफेस के ऊपर जाता है। तो जैसे कि आप सभी अपनी स्क्रीन पे देख लीजिए, आपको काफ़ी सारी ब्लोटवेयर्स देखने के लिए मिल जाते हैं। जैसे कि स्क्रीन पे आप देख सकते हो, नेटफ्लिक्स हुआ, पॉडकास्ट हुआ, सेफ्टी, ऐसे कुछ काफ़ी सारे आपको ब्लोटवेयर्स वगैरह देखने के लिए मिल जाते हैं। जैसे कि मैं आप सभी को दिखा देता हूँ, ये देखो मोर ऐप्स के अंदर जाता हूँ, यहाँ पर Amazon, Facebook, LinkedIn, Spotify, Snapchat, काफ़ी सारे एप्लीकेशंस देखने के लिए मिल जाती है जो कि मैं यूज़ नहीं करता और जो कि मैंने डाउनलोड भी नहीं की। इसी के अलावा गाइस आपको टूल बॉक्स के अंदर भी काफ़ी सारी ऐसी एप्लीकेशंस देखने के लिए मिल जाएगी जो कि आप कभी यूज़ नहीं करोगे। तो गाइस हाँ, आपको अपडेट के अंदर ब्लोटवेयर्स वगैरह देखने के लिए मिल जाते हैं, आप इन्हें अनइंस्टॉल कर सकते हो, पर हाँ ब्लोटवेयर्स है। इसी के अलावा गाइस HyperOS के अंदर आप चाहो तो जी कैम को यूज कर सकते हो। जैसे कि स्क्रीन पे आप देख सकते हो मैंने दो जी कैम को इंस्टॉल कर रखा है। अगर पिक्चर क्वालिटी की बात करें तो आपको डिसेंट पिक्चर क्वालिटी देखने के लिए मिल जाती है, जो कि आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो। हाँ गाइस, अगर आप अपने डिवाइस में जी कैम को यूज करोगे तो आपको जो एम आई वाई कैमरा है उससे बेहतर फोटो क्वालिटी यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगी, जो कि आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो। ये मैं आपको बता सकता हूँ। अब गाइस हम सेटिंग्स के अंदर चलते हैं। सेटिंग्स के अंदर बात करते हैं कि हमें क्या कुछ ऑप्शंस वगैरह देखने के लिए मिल जाते हैं। तो सबसे पहले हम चलते हैं लॉक स्क्रीन के अंदर। अब लॉक स्क्रीन के अंदर मैं आपको बता दूं, जो HyperOS के अंदर जो न्यू लॉक स्क्रीन आई है वो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाती है, जो कि आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो। मैं इसको एक बार स्टार्ट कर देता हूँ। ये देखो आपको काफी सारी यहाँ पे लॉक स्क्रीन वगैरह देखने के लिए मिल जाती है। आपको जो भी अच्छी लगी आप उसके अंदर डेट वगैरह को कस्टमाइज कर सकते हो, जैसे कि आप सभी जानते होंगे। कुछ इस प्रकार से आपको कस्टमाइजेशन वगैरह करने के ऑप्शंस देखने के लिए मिल जाते हैं। आपको जो भी अच्छी लगे आप उसे अप्लाई कर लीजिए। अगर आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले चाहिए तो उसको भी अप्लाई कर लीजिए। आपके डिवाइस में ये सक्सेसफुली वर्क करना स्टार्ट कर देती है। जैसे कि आप सभी स्क्रीन पे देख सकते हो, आपको एनिमेशंस वगैरह के अंदर लैग वगैरह भी देखने के लिए नहीं मिलता। उसके अलावा गाइस अगर हम और बात करें तो आपको होम स्क्रीन के ऑप्शंस देखने के लिए मिल जाते हैं।
अब गाइस मैं आप सभी को बात बता दूं कि जो मोड यूआई होता है उसके अंदर आपको मोडेड लॉन्चर देखने के लिए मिल जाता है, जिसके अंदर आपको आईओएस वाला रिसेंट बार वगैरह देखने के लिए मिलता है। लेकिन गाइस मैं आपको बता दूं कि इंडिया के अंदर ऐसा कोई भी चीज़ नहीं है। Indian Stable HyperOS के अंदर आपको सिंपल ऑप्शंस वगैरह देखने के लिए मिल जाते हैं। आपको एक ही ऐसा रिसेंट बार देखने के लिए मिल जाता है, लेकिन आप इस बात को दिमाग से निकाल देना कि आपको कभी भी आईओएस वाला जो रिसेंट बार है वो देखने के लिए मिलेगा। इसी के अलावा गाइस आपको ऐप वॉल्ट चाहिए या फिर गूगल का वॉल्ट चाहिए, उसका भी ऑप्शन वगैरह यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है। इसी के अलावा जो नॉर्मल ऑप्शंस होते हैं वो भी देखने के लिए मिल जाते हैं। अगर आपको रैम वगैरह देखनी है रिसेंट में तो उसका भी ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। जैसे कि आप सभी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो, इस टाइम पे मेरे डिवाइस के अंदर छह जी बी रैम है, दो जी बी जेट रैम मैंने यूज़ कर रखी है, फिर भी दो जी बी की रैम मुझे खाली देखने के लिए मिलती है, जो कि मैं कहूँगा कि ज़्यादा अच्छी बात नहीं है। उसी के अलावा गाइस अगर हम सेटिंग्स के अंदर आगे चलें तो आपको डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, जो कि बिल्कुल सिंपल है। इसके अंदर light mode, dark mode, auto brightness, ये सारे ऑप्शंस वगैरह आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। रिफ्रेश रेट की बात करें तो आप सभी जानते हैं वन ट्वेंटी हर्ट्ज का हमें रिफ्रेश रेट देखने के लिए मिल जाता है। इसी के अलावा गाइस आपको थीम स्टोर वगैरह सभी के सभी देखने के लिए मिल जाते हैं। और हाँ, थीम्स सारी पेड हो चुकी है, जैसे कि आप सभी देख सकते हैं। अगर आपको किसी थीम को यूज़ करना है तो इकतालीस रुपए की, पचास रुपए की ऐसी थीम्स वगैरह देखने के लिए मिल जाती है। फ्री देखने के लिए मिलती है, जो सारी बेकार है, कोई भी यूज़ करने के लायक यहाँ पे थीम नहीं है। इसी के अलावा गाइस अगर हम फिंगरप्रिंट फेस अनलॉक की बात करें तो ज़्यादा फास्ट नहीं है, पहले जैसे एम आई वाई जैसी आपको देखने के लिए मिल जाएंगे, जिसके अंदर आपको कोई भी ऐसा कहूँगा कि इंप्रूवमेंट देखने के लिए नहीं मिले। इसके बाद में गाइस आपको बैटरी का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। बैटरी यूसेज वगैरह मैं आपको स्क्रीन पे दिखा देता हूँ। आपको मिनिमम छः से सात घंटे का जो बैटरी बैकअप है वो देखने के लिए मिल जाएगा, जिसके अंदर कोई भी प्रॉब्लम वगैरह नहीं है। अगर चार्जिंग की स्पीड की बात करें तो वो भी नॉर्मल अच्छी है, आपको उसके अंदर भी प्रॉब्लम वगैरह देखने के लिए नहीं मिलेगी। अगर मैं एडिशनल सेटिंग्स के अंदर जाऊं तो जैसे कि स्क्रीन पे आप देख सकते हो आपको क्विक बॉल का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, फ्लोटिंग विंडो का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, जेट रैम का जो ऑप्शन है वो देखने के लिए मिल जाता है, जिसके अंदर आप छह जी बी रैम ऐड करके यूज कर सकते हो। इसी के अलावा गाइस आपको सेकंड स्पेस का भी ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, ईयरपिन्स का भी ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, जो कि आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो। अब गाइस अगर हम गेमिंग वगैरह की बात करें तो मैं आप सभी को स्क्रीन पे दिखा दूंगा कि आपको क्या कुछ सेटिंग्स वगैरह गेम के अंदर देखने के लिए मिल जाती है। अगर गेमिंग की बात करें तो आपको डिसेंट गेमिंग देखने के लिए मिल जाती है। गाइस एक बात का ध्यान रखना कि जो कस्टम रोम होती है उसकी जैसी आपको कहीं पर भी गेमिंग एक्सपीरियंस देखने के लिए नहीं मिलेगा। लेकिन हाँ गाइस HyperOS के अंदर आपको अच्छा खासा गेमिंग एक्सपीरियंस देखने के लिए मिल जाता है। मैंने अभी तक रूट वगैरह करके कुछ भी ज़्यादा इसके अंदर नहीं किया सीपीयू वगैरह के साथ में, पर फिर भी आपको डिसेंट गेमिंग देखने के लिए मिल जाती है। बाकी गाइस अगर हम बात करें कि, कि मोड हाइपरओएस और सिंपल इंडियन हाइपरओएस के अंदर कौन सा बेहतर है। तो गाइस मोड वाला ज़्यादा बेहतर है क्योंकि उसके अंदर कस्टम कर्नल वगैरह ऐड किए जाते हैं, इसके अंदर सिंपल कर्नल है। तो मैं आपको एक ही बात बताना चाहूँगा कि गाइस अगर आपने अपने डिवाइस के अंदर बूट लोडर वगैरह अनलॉक कर रखा है तो आप मोड हाइपरओएस को यूज़ कीजिए, आपको उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा फीचर्स वगैरह देखने के लिए मिल जाएंगे और एक अच्छा खासा एक्सपीरियंस भी देखने के लिए मिल जाएगा। इसी के अलावा गाइस इसके अंदर आपको जो इंडियन कंट्रोल सेंटर है वही देखने के लिए मिल जाता है, लेकिन काफ़ी सारे मोड रोम्स है उसके अंदर आपको आईओएस वाला कंट्रोल सेंटर देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि एक अच्छी बात रहती है। बाकी गाइस मैं आपको बताऊं तो इसके अंदर ब्लोटवेयर्स है, लैग वगैरह तो मुझे अभी तक देखने के लिए नहीं मिल रहा, कॉलिंग के अंदर कोई भी प्रॉब्लम मुझे देखने के लिए नहीं मिल रही। जैसे कि स्क्रीन पे आप देख सकते हो मैं फाइव जी सिम को यूज़ कर रहा हूँ जो कि काफ़ी अच्छे से लग रही है। तो गाइस आप मुझे नीचे कमेंट करके बताना कि कौन सा हाइपरओएस बढ़िया है, डेवलपर जो मोड हाइपरओएस बनाते हैं वो ज़्यादा बढ़िया है या फिर जो इंडियन स्टेबल हाइपरओएस है वो ज़्यादा बढ़िया है। बाकी गाइस अगर आपको Redmi Note 11 Pro device के लिए या फिर पोको के X4 Pro 5G device के लिए किसी भी कस्टम रोम का रिव्यू वगैरह चाहिए तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बता देना और हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर देना क्योंकि इन डिवाइसेस से रिलेटेड काफ़ी सारी वीडियोस आने वाली है और पहले भी मैं बना चुका हूँ। तो गाइस चलिए हम मिलते हैं हमारे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टाटा बाय बाय।